Hello and welcome back to my channel guys. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं northeast united fc से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट्स के बारे में। तो काफ़ी सारे गुड न्यूज़ है northeast united fc से रिलेटेड, जो कि इस वीडियो में मैं आप सभी से डिटेल्स में शेयर करूंगा। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अभी तक आपने हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दो और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर कर देना। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं northeast united fc के star defender Spanish defender Michel Zabaco के बारे में। तो दोस्तों मिचेल ज़ुबैको अभी फिलहाल northeast united fc में शानदार परफॉर्मेंस कर रहे हैं और मात्र एक ही सीजन का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था northeast united fc के लिए स्पेनिश डिफेंडर मिचेल ज़ुबैको ने। लेकिन दोस्तों जैसा कि northeast united fc की तरफ से खबर आ रहा है कि एक और सीजन का कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन मिलने वाला है मिचेल ज़ुबैको को, जो कि काफ़ी बढ़िया न्यूज़ है सारे ही northeast united fc fans के लिए, क्योंकि मिचेल ज़ुबैको ने अपने आप को प्रूफ तो ज़रूर किया है। और उसके बाद आगे बढ़े और बात करें आशुतोष मेहता के बारे में। तो दोस्तों आशुतोष मेहता पिछले दो सीजन से नहीं है इंडियन फुटबॉल सर्किट में, क्योंकि इनको एआईएफएफ की तरफ से बैन लगाया गया था, किसी कारणवश लगाया गया था और आप सभी को याद ही होगा, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन दोस्तों जैसे कि खबर आ रहा है काफ़ी अच्छे सोर्सेज से कि आने वाले 2024 के सितंबर में जो बैन था आशुतोष मेहता का वो ख़त्म होने वाला है। तो आशुतोष मेहता के फैंस के लिए बहुत ही बढ़िया न्यूज़ है, क्योंकि आशुतोष मेहता के पास भी बहुत ही अच्छा टैलेंट है, एक डिफेंडर है और इन्होंने northeast united fc के लिए भी खेला है। और दोस्तों उसके बाद हम बात कर लेते हैं गोलकीपर गुरमीत सिंह के बारे में। तो दोस्तों आप सभी को मैंने खबर दे ही दिया था कि हैदराबाद एफसी काफ़ी ज़्यादा फाइनेंशियल क्राइसिस से गुजर रही है और हैदराबाद एफसी के काफ़ी अच्छे अच्छे खिलाड़ियों ने क्लब को बिल्कुल छोड़ दिया है। और एक और खिलाड़ी का नाम ऐसा सामने आ रहा है गोलकीपर गुरमीत सिंह को लेकर कि गुरमीत सिंह भी कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट कर चुके हैं। काफ़ी अच्छे अच्छे सोर्सेज से यही खबर आ रहा है, लेकिन अभी तक कोई भी ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं आया है जब तक मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ। तो दोस्तों जैसा कि खबर है कि गुरमीत सिंह को northeast united fc management अपनी टीम में वापसी करवाने के सोच रही है। तो दोस्तों गुरमीत सिंह ने पहले भी northeast united fc के लिए खेला है और आईएसएल में debut northeast united fc के कलर्स में ही किया था गुरमीत सिंह ने, और हैदराबाद एफसी में जाकर इन्होंने इंडियन नेशनल फुटबॉल टीम के लिए भी कॉल अप पाया था। तो दोस्तों गुरमीत सिंह ऐसा खबर है कि हैदराबाद एफसी को छोड़कर northeast united fc में ज्वाइन करने वाले हैं। लेकिन दोस्तों northeast united fc एक ऐसी क्लब नहीं है, बल्कि तीन से चार क्लब और है जो कि गुरमीत सिंह को अपनी टीम में साइन करवाने की कोशिश कर रही है, और जिनमें से एक केरला ब्लास्टर्स एफसी भी है। तो अब देखना यह है कि गुरमीत सिंह का फ्यूचर क्या होता है इंडियन सुपर लीग में। लेकिन दोस्तों ये कंफर्म है कि नेक्स्ट सीजन गुरमीत सिंह किसी नए क्लब में हम सभी को खेलते हुए दिखेंगे।
और उसके बाद हम बात कर लेते हैं पंजाब एफसी के मिडफील्डर मादी तलाल के बारे में। तो दोस्तों मादी तलाल एक one of the best signings आप कह सकते हो पंजाब एफसी के लिए, और पूरे आईएसएल में अगर आप कंपेयर करो बेस्ट मिडफील्डर से तो मादी तलाल उनमें से एक होंगे ज़रूर। तो दोस्तों ऐसा खबर है कि मादी तलाल को काफ़ी सारे क्लब्स अपने टीम में साइन करवाने की कोशिश कर रही है, जिनमें से दो क्लब ईस्ट एरिया से आते हैं। तो नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी ऐसा खबर है कि इस रेस में शामिल है। तो अब देखना यह है कि मादी तलाल कौन से क्लब में साइन करेंगे, लेकिन ये बात बिल्कुल पक्का है कि पंजाब एफसी में कंटिन्यू करने का चांस इनका काफ़ी ज़्यादा कम है, क्योंकि काफ़ी सारे आईएसएल क्लब्स का नज़र मादी तलाल को अपनी टीम में साइन करने का है, जिनमें से एक नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी का भी नाम ऐसा सुना जा रहा है। तो रोमन फिलिफुटू के जगह में यहाँ पर मादी तलाल को अगर north east united FC sign करती है तो आप सोच ही सकते हो कि फॉरेन स्क्वाड जो है नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी का वो काफ़ी ज़्यादा तगड़ा बन जाएगा, जिसके कारण नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी को आने वाली सीजन में बहुत ही ज़्यादा हेल्प होगा। तो चलो दोस्तों फिलहाल ये वीडियो में इतना ही था। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दो। तो चलो दोस्तों अब मिलते हैं अपने दूसरे वीडियो में।